दोस्तों यह बीज़ बिपेरिंग के लिए आया हुआ है इसके अंदर दिक्ता दिया है कि इसका पानी लीकेज कर रहा है यहां पर कोई लाइट नहीं जला है इसे हम ओपन करेंगे तो यह हमारा कवर उपर से निकल जाएगा तो हमने इससे डिला करके खोल दिया है तो हम इसे एक बार हटा के आपको चेट करके दिखाते हैं तो इसे हम एक बार हटा देते हैं तो हटाने के बाद में अंदर का कुछ इस तरीके से इसका सिस्टम दिखता है इसके अंदर थर्मोस्टेल लगे होते हैं अलाइमेंट है और इंडिकेटर लगा हुआ है तो यहां पर देखिए दोस्तों यहां पर इंडिकेटर एक ही लगा हुआ एक इंडिकेटर नहीं लगा हुआ है इसके अंदर दो इंडिकेटर हो तो एक ही इंडिकेटर इसके अंदर लगा हुआ है तो अब भी हम क्या करेंगे सबसे पहले यह हमा का की तरीकशा करेंगे की तर्मोफ्ट descriptive हाई वी लेंगे हैं है तो यह मुर्मारा सबकुछ सभ्टारिव होग्ट यहां पर लगा यहांब गीक्त करता है इस हम पूरी तरीका से ऊपन करते हैं एक बाल्ब अच्छे से च्षीक करेंगे कि तिक्क्त कहां से आ यह पर नेट लगा होँआ ऐसे यहां पर नेंट लगा रहता है ऐसे यहां पर निट लगा रहता है तो टाइम बचाने के लिए इन सब नेट को खोल लिया तो इस तरीके से इसका निकल चुगा है दोख्तों अब देखिए अंदर से कुछ इस तरीके दिखता है यह रूई टाइप का इसके अंदर लगा हुआ है ताकि इसका जो इसके अंदर पानी गरम हो जाए टंकी को मतलब बाहर का हवा न लगे जिसके वज़े से देर तक इसके बारि पर भी बद्दर इसका हीटिंग बारी पर न और इसके वज़े से फिससे लगा जाता है तो इसे एक बार निकाल के हम आपको दिखाते हैं यहां तो इसका connection हम में ख।ल और इसके थ्रमो इस्ट्रेट को बाहर कर लेते हैं क्यूंकि इसका connection कि लोहतrito ज्यादा काठा और डिया Aины spielen काठा दिया यहांगे थ्रमो इसे दोस्तो यहां से इसके इंटा देत으면 पानी चार दिया और इसका करता है यहां पर देख रहोंगे करता है यहां पर देख होंगे यही हमारा पानी को गर्म करता है तो कुछ इस तरीके से काम गरता है अब अधर हम पानी भर करने वाले हैं कि हमारा कि पिस दोस्तों इसका जो निट कामर यहां पहों लिया है ज्यादा मुर्चा लिया हुआ इसमी कोशिक कर रहें तो इस तरीके साह मिसे खोल बाहर कर लेंगे और किने के बाद में इसके अंदर हम देखे पानी बरके छेक करेंगे पर देखेंगे कहां से लीकेश कर रहा है तो अभी हम इसके नेट को लें यहां पर नेट हमने खोल लिया यहां यहां से अब यहां पर हम नेट खोल लें खोलने के बाद रिसे लिए अंदर क्या है और गो ड्सकानिमे लिए लगा हुआ था एक दो टीन चार पांच और यहां पर छे यह सारे नेट हम ने पांच नशेका लिए यहां पे बोल लागा हुआ तो तो इसे खोल आपनी निकाल लेते हैं तो देखने लेकर लिए कूछ इस तरीके से दिखाई देता है इसके इनदर है और यहां पाइप है डारेक्ट लॉला जो यह पानी यहां से पनी रोक्ते हो यहां पे पनी या ता और इसे डारेक्ट पानी यहां से बाहर आ पर तो कुछ अंदर का तरीके से दिखता इसका जिश्चेम अपर के नियां में यहां पर देखा उटारिट से सबम्हार हुम्हां अब टे लेघुए पर इस्की किरेंगे और करें सब्सक्राइब अच्छे से जो है चिपका देंगे ताकि थोड़ा वो जो लीके जो हो भी उपर से ना करें खत्व हो जाए कि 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 इसके बाद रुकर मेरे दिया दो तो अब इसके बाद में इसके अंदर इसके अलाइमें को लगाएंगे ना इस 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 दोस्तो इसके ऊपर का सारा सिस्टम ने लगा दिया है अब इसके निट को टाइट करेंगा एंगा नेट के अंदर थोड़ा सा इसके अच्छे से टाइट हो जाए अगर आगर आगर अगर आगर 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 दोस्तो हमने इसके सारे नेट को फसा लिया अब इसके अच्छे से टाइट कर देंगे दोस्तो हमने इससे अच्छे से इसके सारे अच्छे से लगा देटेंगे अच्छे से अच्छे से अच्छे से लगा देने वाली बात है कि अच्छे से आप देखेंगे तो बहुत जल्दी समझ में आ जाएगा तो दोस्तों जो थे जोडागैब देंगे जाए लगाकर दीजिए कोंब पर टाई कर देते हैं कंछा कि दोस्क侏पस्क अध़ों कर दिया और जो एक वाय बच रहा है वह में यहाँ कि शेइंडेटर का जो एक वायर है दो नहीं कि अस्तर तरिके से आप देख रहे हुगे यह crisp दो मुद्ध कर लेंगे कि ऐसमें असलगर करके एक पिंट नहीं कर देंगे कुछ इस तरह से दोस्तों कुछ इस तरीके से हमने करनेड कर दिया है आप देख रहे होंगे अब यह इंडिकेटर का जो है एक दोनों इंडिकेटर के एक वायर बच रहें तो इसका connection कैसे देना है हम आपको दिखा रहे हैं तो अब जो इंडिकेटर के एक वार बच रहा थर्मो इस्टेट के जो पहला वाला थर्मो इस्टेट है उसके आखरी जो एक पिन बच रहा उस पर हम कनेक्शन दे देंगे खर्मो इस्टेट के दूसरे अलेपीं से दोस्तों इन्डिकेटर का और एक वायर केक क्नेक्शन बच रहा है तो एक त्रस Workshop configuration क्या करेंगे कि जो दूसरा धर्मोष्टेड उसके पहले पिन पहम यहां से एक वार करने करके यहां पर जोड़ देंगे कुछ इस तरीके से करें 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 कि दोस्तों मुझे की द्माला presume धि इसके पहले पिन यहां को कलke कर दिया है आप पहुआ के कर दिया अब देख लीजिए यहां पर एक बार देख लीजिए जो में के दोर करें रहे को अ थिर हे इसके बाद में जो थर्मोस्टेट़ का सब्सक्राइब, जोड दिया इंडिकेटर का मारे हैं दोसके यह यह जोड़ दिया है अब इंडिकेटर रा भूए होफाला डिपते। बारने ग dwa क्या करेंगे क्या के यह जो तर्मो िश्टेट लास्ट वाला बच रहा दोस्तों ata इस वाले तर्मों चती एक वार करेंगे कड फेल वाला पिल बचण यहाँ सब्सक्र रोर करेंगे खुलोरिय। कर दिया और उसके बाद में अलाइमेंट का जो दूसरा पिन बच रहा है लास्ट वाला उसी पर इंडिकेटर का एक वायर और थर्मो इस्टेट का लास्ट वाला एक वायर उठाके कुछ इस तरी के सम्म लगा देंगे इसमें कर दोस्तों इसका किनेक्शन पूरा कंपलीट हो गया है एक बर हम फिर से आपको एक बर अच्छे से बता देते हैं तो देख लीजिए हमारा में केविल है में केविल के और से दो तार आया हुआ है एक वायर निकला है थर्मो इस्टेट से दूसरे वाले पिन आपको समझ में आ गया होगा अब बारी है इसके टेस्टिंग की एक बार लगा के हम इसे चेक करते हैं कि हमारा कनेक्शन काम कर रहा कि नहीं कर रहा है दोस्तों हमने लगा दिया है और एक बार हम इसे डारेक्ट लगाएं देख लीजिए दोस्तों हमारा दूनों जल आएं दोनों इंडिकेटर जल आएं कुछ इस तरीके से जब यह अटो कड़ करेगा दोस्तों तो मतलब यह बन हो जाएगा और यह जलता रहेगा तो अब हम इ इसका कवर लगा उपर तो इसकी फिटिंग मतलब हो रही है और यहां पर जो यहां यहां पर जो निट लगा होता है साइड साइड में उने टाइड हो रहा है अब लास्ट नेट बचा हुआ है यहां पर यह भी टाइड करके और इसे पूरी तरीके से कंप्लीट कर देंगे दोस्तों यह गीजर का जो मतलब पेच होता उसको कबर करने के लिए है अभी हम जब लगा रहते तो यह मतलब बहुत जब दादा मदब छोटा पड़ना है चंडी का मुसम में इसलिए सुपड जा रहा है तो इसको क्या करना है कि थोड़ा सा इसे खीच के खीच के बढ़ा देना है तो यह आसानी से बढ़ जाएगा फिरिए फिटिग हो जाए इसकी तो कुछ इस तरी के दहा दिया इसे और लगा दे रहें तो हम नेतर सरे किझे रहे हैं यह आसानी से कवर देगा उपर लगा देते हैं एंक विकार से अथा है कुछ लगा दिया हैं समस्ट करकुषिए, अप्छना ठास ही कवर है उसके वान में हम इनिकाल का वा बनत उतनी देते मद्द आखन पर देदाना। इंब और उ सबस्टित कि को पॉयाँ कि अजय कर दो दोस्तों हमने अच्छे से ट्राइड कर दिया अब इसे भी हम एक बार अच्छे से ट्राइड करके लगा देते हैं कि अच्छे मार अच्छे से लाव सबनागा प्राइड कर दोस्तों प्राइड कर दो दोड़ वां शोस्तों है कि ए tässä मारे इसके लिए इसके अधर में लगाया अभी मैं आप अभी स्थाय जो एक दोर फिझ यो बच रहा है वह घो आदेंगे दोस्तों यह मारा पूरी तरीके चर्ट such आप्य मैं erwis last अब यह हमारा जो है लए के में लेडी है अम यह घ्यारण कि हैं जाकि हम लगा देंगे